क्रीम बिनाही मेहर प्रभुका देखता पावन द्वार नहीं दो दिन के बाद फिर गुजराती और तेलगु टोली महरबाद पुची प्रभु के प्रेम में जो लोग खड़े हैं बैठ जाईए सहवास की ये पांच दिन हसते हुए और खुश रहे कर निकलने चाहिए बाबा मैं पाल्थी करके नहीं बैठ सकते क्योंकि मेरे गुटने नहीं मुड़ते गुलमाई मैं खुश हूँ कि मैं अच्छी कमपनी में हूँ क्योंकि मैं भी अपने गुटने नहीं मोड़ सकता कहो शुदानन भारती कैसे हो बाबा मैं बिलकुल ठीक हूँ मैं चाहता हूँ कि तुम सब अपने स्वास्त का अच्छी तरह ध्यान रखो नहीं तो रियल सेंस में सवास नहीं हो पाएगा जी बाबा मेरी बातों का तेलगू में कुटम शास्त्री और गुजराती में बरजोर महता अनुवात करेंगे यह सवास गुजरातियों के लिए तेलगू सीखने का एक अच्छा मौका है और आंध्र के लोगों का गुजराती सीखने का अगर कोई कुछ समझ ना पाएं तो सिर्फ मेरी तरफ देखना वो मैं तुम्हारी तरफ देखूंगा यही सहवास है सहवास का मतलब है गनिष्ट साथ मैं चाहता हूँ कि तुम सब यहां मेरे साथ अपने घर के सारे कामकाज भूल कर पूरी तरह से रहो सहवास प्रेम का आधान प्रतान है अब हम प्राथनाएं करेंगे उसके बाद सब लोग एक-एक करके मेरे से मिलना मेरे अलावा और किसी का विचार अपने मन में मत रखना जी बापा ओ परवर्दिगा सर्व पोशका सर्व रक्षका नीवो आदिवनों अंतमनों लेनिवाडव अद्धी तुडव निर्पमानव नीवो प्रमानमूर के ववरो के रिंगनिर नीवो वर्नवो नानम ये सहवास खास महलाओं के लिए है इसलिए पहले महलाएं मुझसे मिलेंगी ये मेरी प्रियक गुदावरी मा है उपासनी महराज के बाद यही साकोरी का कार्य संभलती है ये मेरी यशोदा मा है गुदावरी माता की जे ये एक जुएल है अरनवाज जो नरिमान दादाचंजी की पत्नी है ये पूरा परिवार पिछले 20 सालों से मेरा प्रेमी है अब आदमी लोग दर्शन ले सकते ये बंबई के सवराबजी सिगन पोरिया है जो वहाँ मेरा सेंटर चलाते ये एक सच्चे वो बाबा के लिए न ठकने वाले कार्य करता है ये बुद्धिमान है और मुझे घहराई से प्रेम करते है ये मेरा प्रेम संदेश जर्थोस्तियों के बीच फैलाते है ये आंध्रकी कोदुरिक कृष्णर आओ इनका मेरे लिए प्रेम अनुखा है देखो खुदा के रास्ते में कई पत होते है मगर इन सबसे अलग एक पत होता है प्रेम का पत प्रेमी को अपने प्रियतम की इच्छा रखनी होती है और प्रियतम को हमेशा खुश रखना चाहिए अब प्रियतम की इच्छाएं क्या है अगर तुम मुझे अपना प्रियतम मानते हो तो मेरी इच्छाए हैं एक, अपनी जिम्मेदारियों जैसे घर, परिवार, ओफिस, नौकरी, इत्यादी से मत भागो दो, अपने सांसारिक कर्तव्यों को वफादारी से निभाओ लेगिन अपने मन में रखो कि ये सब बाबा का है तीन, जब तुम खुश हो, सोचो बाबा तुम्हे खुश देखना चाहते हैं जब तुम तकलीफ उठाओ, सोचो बाबा तुम्हे तकलीफ देना चाहते हैं चार, हर परिस्थिती में संतुष्ट रहो और इमानदारी वन निष्ठापुर्वक ये सोचो कि बाबा ने ही तुम्हे इस परिस्थिती में रखा है पांच, ये समझते हुए कि बाबा हर एक में है, दूसरों की मदद वस्यवा क्या हुआ बाई, कुछ समझ में आ रहा है? जी बाबा, मैं अपने दैवी अधिकार से तुम सब से ये कहता हूँ जो भी, कोई भी, और हर एक अपनी आखरी सांस में मेरा नाम अपने होटों से लेगा, वो मेरे पास आ जाए इसलिए मुझे हमेशा याद करते रहो क्याम उत्सफ था मनाया सबने ही आलहाद में, नाव पुझ्बों की बनी महर प्रभुवर के लिए, लोग आरणगाओं के थे साज करने के लिए मेहर प्रभुवर का जिन्मती बस रखा कण कण सारे जाग उठे पक्षी ब्रुक्ष नताए सारी अपनी निद्रा जाग उठे जय हो तुमारी करते जय जय आर वहां थे और विहर्ष मनाए रे स्वागत करने प्रिय प्रभुवर का भव्य जुलुस में जाय रहे जय हो तुमारी जय जय हो मिहर मिहर जय जय मिहर मेहर मेहर जय जय मेहर मेहर जय जय मेहर fins अवतार मेहर बाबा की जय आवतार मेह बाबा की जै आवतार मेह बाबा की जै Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Baba Happy birthday to you Hastu niramatu saunegamatu Saal mubarak hojo aaj Murado tantani chaye Nava asalama faljo Hastu niramatu saunegamatu Saal mubarak hojo aaj Godavari ma, aaj के दिन इन लोगों द्वारा मेरी पद पूजा करने की इच्छा प्रकट करने के कारण मैंने बारा आदमी वह बारा महलाएं चुनने के लिए कहा था मगर इन लोगों में मदभेद होने के कारण मैंने अपने पैर खुद ही धोने का निश्य किया बाबा ये आपने अच्छा किया बाबा ये गोदावरी नदी का पानी है बाबा ये गंगा नदी का पानी है मैं इस ड्रम में डाल दू अवतार में बाबा कीजे ये जो मेरी पद पूजा का पानी है इसमें कुछ धूल है इसलिए कोई इसे पिएगा नहीं इसे केवल अपने माथे पर लगाना मुर्ती, पहले तो बाबा ने इस पानी को पिने के बारे में कहा था हाँ गाडे कर लगता है शुद्धानन भारती के गंगा जल को ड्रम में डालने से बाबा ज्यादा खुश नहीं हुए इसलिए शायद बाबा का आदिश बदल गया ओ सफेद कफनी वाले ओ सफेद कफनी वाले तुम पे लाखो सलाम जग शांती का जे मौन लिया है बे महान तपस चा तूने किया है ओ महराबाद वाले तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम मन मोहक है तेरी मूरत जी भर भर देखे ऐ सूरत ओ लंबे बाल वाले ओ लंबे बाल वाले तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम तुम बिन मेरा कौन सहारा तुम बिन मेरा कौन सहारा मुझे लगा दो ऐ भव पारा ओ पवित्र चर्णन वाले तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम महराबाद वाले ओ लंबे बाल वाले ओ जातु नैनन वाले ओ पवित्र चर्णन वाले तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखो सलाम तुम पे लाखों सला गुदावरीमा ये निश्चित है कि मैं हरेक में हूँ और सूरियों का सौंदर्य मेरी वास्तविक्ता की साथ में परचाई जी बापा और विदा की आई बेला कुछ समय के बाद में मस्त सब ही हो गए थे परम पावन जाम में साथ मुझको ले जाओ और रखो तुम साथ ही प्रेम पाकर तुम बिताओ प्रेम की जिन्दगी ही कुछ सहवासी अपनी आखों में आसु छलकाए रहे और कुछ आसु पी कर भीतर बहुत वेतना पाए रहे खास ट्रेम पहुची जल्दी से सहवासी मजबूर हुए पीर लिए बैठे कहते वे प्रियतम तुम क्यों प्रूर हुए चली ट्रेन धीरे से और सब अपने आसु जोड़ गए में प्रभू से जीवन भर का पक्का नाता जोड़ गए ये इन लोगों का कितना बड़ा भाग्य है कि मैं इन्हें खुद विदा करने आया ऐसा प्रिविलेज तो हिंदी मराठ की गुरूप वालों को भी नहीं मिला था जी बाबा वे अपने साथ मेरा स्पार्क ले गए है और मेरा फ्रेम हर जगह फैलाएंगे इस अवतारिक काल में सन 1955 वा 1958 हमेशा एक अधवितिय स्थान लेंगे क्योंकि तब सहवास प्रोग्रामों के दोरान अलग-अलग भाशाओं की चीडियाओं को महराबाद के वाग में रहने वगाने का मौका मिला और उन्हें अपने खुदा की वास्तविक्ता जिनमें आत्माओं की आत्मा का समावेश है के पास आने का मौका मिला अधार मुली जड़के साधे रेमियों की वे रही बस याद मुली माह बरेश को जा रही मेह प्रभू की खमास कुछ देर की पूना है चंपी थी सब्वाद तुमारे करदेश की शाथी तो बहुत पासा जेए तुम शाथी अटेंट करने चारे को बेंदुर भाओ मैं सोच रहा हूं की बाबा से पूछ रहा हूं अगर उनकी आखिया पूदी तो चला जो हूँ हां रिक्षिद रहे रहा अभी बाबा आने वाली तो है तुम पूछ जूच ले ना करूछ को अधर आपकी आजो हो हूं कि अधर्याान या जरूर जरूर आपने सर्दय शाधीने तुमने जरूर रहा जाहे sleeping to आप में शरूरी शादी में संब्ध हो, खुश होने हैं, जी बाब, मैं तो भवत ही बुटुटुट। ऐसे ये शादी कहा होने हैं? बाबा, या अग्यारी में शाम के चाग होने संब्ध हो, ठीक, वहाँ अच्छा समय बिताने और जल्दी बाद साने, जी बाब एरश, रहर मैं बहुत खुशिँ कि तुमा जी यह शादी में आगे हैं? यहां, बाबा नो मुझे शादीन आगे कि इजावक बेली हैं. यहां आकर खुशिँ हैं? यहां पर शादी के पहाने एल्या में एक आउटेइट में होते हैं. तेरे चलो ज़र उदर चलो, देखते हैं, वहां क्या होना है, तेरे शहर तो एक नियूस्टेपर का एगेटर है, अच्छा, यहां क्या है, मैंने सुना है कि महर बाबा लोगों को अपनी तरफ खीचने की दोशित करते हैं, उनके प्रेमि लोगों के पाथ जाते हैं, और कहते हैं क्या तो नाम के बफ्षुद, उनने बुद जा, वह अपने हैं और चाल शिकेश, अब तुम्हें महर बाबा को पख़गना चाहिए, इसी तरह कुष्णे के प्रेमि यों से थी का जाता है, और महर बाबा को मानने के दिए बताया जाता है, यह आँ क्या के नहीं, और स विश्यों लोगों से कहते हैं कि यह इस निता हुआ इष्टियास है, अब उन्हें में अबाबा की दर्वरते हैं, तुम्हें उन्हें विश्वात रखना चाहिए, वह वही पुरातम कुरुष है जो फेट से आये, क्या यही तब कहने हैं कि मेर बाबा ऐसे कहते हैं, बाबा क्यों करते हैं, वह दुसरों को उनकी बक्ति से क्यों चुड़ानी की कोशिश करते हैं, तो यह बहुत है, मगर हम यह आशाभी के लिए हैं, इस तरह के वेक्चर के लिए हैं, लेकिन मुझे इसकी वासरिता जानीन है, वैसे आठाब कम हैं, यह इरच बाबा की मंड़ी में से इरच, यह सब एक घंटे से चल रहा है, यह अच्छा है कि तु यहां आये, क्या बाबा ने ऐसा कुछ कहा हैं, तेखो अब तक मैंने जो खुद भी संचित किया थे, वह में बता था, एडिटर भाई, अब तक तुमने जो भी कहा है, सब करत, मेरे बाबा ने ऐसी कभी नहीं कहिए, और नाहीं अपने प्रेमियों से ऐसी चीज़े कहने के लिए काम है, बाबा कभी किसी को बाहर ऐसा कहने नहीं बेचते हैं, और नहीं किसी को यह करने बेचते हैं, कि लोगों को पुरुष्ण, राम, जीजुस, दोरैश्टर को भूल जानाता है, या फिर किसी कोई है, बली कि इसके लिपरी, बाबा कहते हैं, मैं वहीं पुरादश्ट पुरुष्ण, अगर कोई जीज़स, राम, जीजुस्टर की भक्ति करता है, और तुम उसे उसकी भक्ति से खीचते हो, और मेरी तरफ दोनने की कोशिश करते हो, तुम तेरा दरज़ा उन जी कि इने खटाते हुआ, क्योंकि मैं वही राम कृष्ण रीजिस आगी हुए, यही मैंने मेर बाबा से सुना है, क्या ऐसा है। तब भी बाबा प्रेणिय ऐसा क्यों कहते है, मुझे नहीं बता, लेकिन मैंने इसका मेर बाबा से समझा है, वह अप्रेणिय है। अपने जोश में तुछ बाबा प्रेणियों ने शायद कुछ और काम हुए, मगर मैंने वही बाबा से, खुझ से, ऐसा ही चुना है। अच्छा, तब तो ठीक है। एडिटर माई, तुम विकर ओट्स के बाई में इचांते हो। हाँ, जब मैं बच्चा था, उसे खाने में देता था, और अब हम अपने बच्चों के जी देते हैं। हाँ, बाबा ने बताया है, कि ओट्स बच्चें के लिए बहुत अच्छी होगी है। क्योंकि वह बच्चों को पोशन रेती और उन्हें ताकतवर ओजर से पादी। फिर बाबा ने हमें एक कान उसे है। एक माँ, अपने बेटे को सानुतर क्वेकर ओट्स नाश्टें में किला थी। एक बार जा ओट्स खत्म होगी। और क्योंकि यह बार के दिन थे हैं, तो ओट्स की कमी भी होगी। वह दुकान उपर रही। और दुकानगार से सामने रखे ओट्स के आखिर इन को देने के लिए इंसिस्ट करने थी। दुकानगार ने बहुत कहा। यक्तिन मन दोगी। मगर वो उस्पान की ही निए। मैं ज्यादा पैसे दोगी। मगर मुझे यह तिन दे ही दोगी। मुझे अपने बेटे को खिला निए। दुकानगार में कहा। नहीं आप समझें। यह ज्यादा पैसे देने का सवाल नहीं है। मुझे क्वेटरोग का अभी नया डॉट मिला है। यह तिन पुराने स्टॉप का अंदिन है। मैं आपको अपने नए स्टॉप में से खिल दे रहा है। फिर बाबा ने मुसे पूचा। ऐसी कौन सी माँ होगी जो पुराने स्टॉप का सामान खरी देगी। जबकि फ्रेश्टॉप अभेविल है। बाबा ने कहां मैं फ्रेश्टॉप करें। यह समी ग्वेटरोग से हैं। सबके अन्ज एक ही हैं लेकिल मैं फ्रेश्टॉप करें। अब मैं समझा। सहवास के बाद प्रभुवर रहे दिन रात महराजाद में फिर महाबलेश्वर पूना गए प्रेमियों की याद में। अमरीका फिर चल दिये श्री महर प्रभुराज उड़कर सब के साथ में करने अपना काज। आसुओं से पाव विदाई प्रे प्रभुवर उड़ गए और वे ऑस्ट्रेलिया जा ठेरे कुछ दिन के लिए। प्रभु ने खुद को दे दिया प्रेमी जन के हाथ दे उनको सहवासवे रह गए उनके साथ। लोटकर परदेश से प्रभुवर ने महराबाद में दे दिया विश्व व्यापी संदेश करने प्रसारित चहु और प्रेम में। प्रभु ने महराजाद में फिर एकांतिक वास किया अनोखा बहुत ही सह कर जक्का त्रास। एक वहाँ पर मस्त था नील कंठ था नाम करते थे प्रभु रोज ही साथ उसी के काम। बैदुल जब ये नील कंठ मस्त यहां महराजाद में कुमार के साथ आया था तब तो मौन में था। तुम ठीक कहते हो मगर बाद में जैसे ही बाबा ने डस जुलाई को विश्ववापी संदेश दिया इसने अपना मौन तोड़ दिया और तब से ये बिना रुके कुछ न कुछ बोलता ही रहता है। अच्छा ये निलकन मजबिक कमाल का निकला। तुम्हें पता है ये हिंडी, इंग्लिश, बंगाली उर्दु में बाते भी करता है और लिखता भी है। ये संसार एक जीरो है और इसी में खुदा है। बैदुल, बाबा का कार इसके साथ तो खुब तेजी से चल रहा है ना। हाँ, बाबा तो खुब खुब देर तक इसके साथ बैठे रहते है। और अपने इस एकांतवास में बाबा अपना आंतरिक कार बहुत गहनता से कर रहे है। हाँ, लोबा, ये निलकंड मस्त उसमें बाबा की बहुत मदद कर रहा है। ये मस्त तो बहुत बड़ी-बड़ी बाते कर रहा है। हाँ, लोबा, तुम ठीक कहते हो। धरती तुक्डे तुक्डे हो जाएगी। आदमी लाचार और बिना अश्रे के ऐसे हो जाएगे जैसे जानवर पठार में गुमते रहते हैं। बहुत बड़ी संख्या में आदमी मर जाएगे और फिर से जनम लेगे। बलात परिस्थितियों में आदमी घास वा पत्ते खाने को मचबूर हो जाएगे। आदमी के बनाये पुराने निवास्थान नस्थ हो जाएगे और फिर नये बनेंगे। श्थानिय भासावों जैसे हिंदी वाली जगे अंग्रेजी भासा से प्रतिस्थापीत हो जाएगे। रीती रिवाज और धार्मिक समारों समाथ हो जाएगे। एक बहुत बड़ा बादल दिखाई देगा। ओ, ये नीलकंट मस्थ तो बहुत उचे प्लेन का लगता है। आप यहाँ बैचिये। नीलकंट एक बहुत ही उचीक शमता का मस्थ है। ये मेंटल स्फियर के जठे प्लेन पर है। एक बार तो इसने मुझे संस्कृत के वो पद सुनाए थे, जो रावण ने शंकर के गुणगान में सुनाए थे। और कभी-कभी ये मेरी प्रशनसा में भी संस्कृत के पद बोलता है। हम आपके साथ बोलते हैं, हम आपके साथ खाना खाते हैं और आपके साथ मजाग करते हैं अपनी अज्यानता में जीवाँ मेरा कारिय नीलकंट मस्थ के साथ शत प्रतिशत मेरी संतुष्टता के अनुसार पूरा हो गया है वैदुल तुम इसको रिशिकेश की आश्रम में छोड़ कर आओ पर बाहर किसी से भी मेरे एकांतवास के बारे में मत कहने यहां तक कि किसी से भी तुम्हें कोई भी बात नहीं करनी है जी बाबा अगले जनम में महर्बानी करके मुझे फिर से बुलाईए जब भी आप मुझे बुलाईएंगे मैं जरूर आओ यहां अब आप मुझे इस सरी से अजाद कर देए भाव जी बाबा का एकांत वास तो बहुती दिल को हिला देने वाला होता है हाँ तुम ठीक कहते हो बाबा का एकांत में अपना विश्वव्यापी कारी करना जिसकी वज़े से उनको इतनी तकलीफ में देखना वाकई में उनके प्रेमियों के लिए बहुत मुश्किल काम है हाँ यह तो है और जो रात को बाबा की ड्यूटी करते हैं उनके लिए तो बाबा को ऐसी हालत में देखना और भी ज़्यादा तकलीफ में है तो भाउजी बाबा एकांत वास के बाद क्या आराम करते थे या तब भी अपना कार्य ही करते थे देखो भाई बाबा का आराम तो कभी नहीं होता था क्योंकि एक बात बाबा ने बताया था कि अगर उन्होंने सेकंड के सौवे हिस्से में भी आराम किया तो सारा विश्व व्यापी कारे ही रुख जाएगा बाबा का कारे तो हर पल चलता रहता है अच्छा? यह एक अलग बात है कि बाबा ने अब यह निश्चे किया था कि गर्मियों के तीन चार महिने वे पूरा गुरु प्रसाद में रहेंगे बागी के महिने महिनावजाद में भाउजी यह गूरु प्रसाद क्या है? ये गुरु प्रसाद पूना में एक महल है जो बड़ोधा की महारानी शांता देवी का है जो खुद अप एक बाबा प्रेमी बन गई है उन्होंने अपना महल बाबा वा मनली को रहने के लिए दिया है बहुत ही खुबसूरत जगा है यहां बाबा अपने प्रेमियों से मिलते हैं अच्छा भाउजी तो मुझे भी गुरु प्रसाद में ले चलिए जहां बाबा अपने प्रेमियों से मिलते हैं तो ठीक है चलो मगर उससे पहले महराजाद की एक महत्वपून घटना के बारे में मैं तुम्हें बताता हूँ शुरू कर दिया बाबा ने बुलवाना एहमद अगर प्रेमियों को फिर महराजाद में ताकि सुन सकें गायन उनका गाते थे वो जो प्रेम में फिर ले प्रेणा इससे खुल गया एहमद अगर सेंटर आने लगे प्रेमी फिर इस सेंटर में जो था खुश्रू क्वाटर म देदी बाबा ने आ गया, फिर अपने प्रेमियों को, कि वे आ मिल सकते हैं उन्हें नौव बारा बज़े के बीच उन्को आने लगे प्रेमी जन फिर, पाकर ये सर्कुलर नियमित, दूर दूर वपास से भी होकर बहुत हर्शित बाबा आपका सरकुलर पाकर लोग दूर से आपसे मिलने आने लगे ठीक है आने दो मैंने अपने एकांतवास की पाबंदी के बाद उनको मुझसे मिलने की ये आजादी उनके प्रेम वो उनकी भक्ती और आग्याकारता के बीच के संघर्ष को देख कर ही दे दी है जी बाबा तुम लोग ये याद रखना कि मेरा कारिय मुझसे ज़्यादा महत्वर रखता है मैं आनंत हूँ और मेरा कारिय दूसरों को मेरे बारे में जानने के लिए जरूरी है ये एक फैक्ट है जब मैं कहता हूँ कि मेरी विल के अलावा कुछ नहीं होता तुम्हारे लिए ये तुम्हारे द्वारा कहा जाना चाहिए कि बाबा के विश के अलावा कुछ नहीं होना चाहिए इसका मतलब ये है कि मेरी विल और विश दो अलग चीज़े है जैसे कि मेरी विल के अलावा कुछ नहीं होता और तुम्हारा मेरी विश के खिलाव जाना मेरी विल है बाबा, रामचंद्र गाडेकर और उनकी पत्नी गुनाताई आये हैं उन्होंने आपको अपनी बेमारी के बारे में पत्त्र लिखा था ना ठीक है उन्हें बुलाओ बाबा, आप तो मेरे तकलिप के बारे में जानती है आप यह चाहते हैं कि मैं अपना ध्यान आपसे प्रेम करने में और जदा लगाओ इसलिए आपकी जदा से जदा याद करू और परिवार वालों के आरामों स्वास्त की चिंता ना करू और जदा से जदा आप में ही मगना रहू बाबा आप मुझे ठीक कर दीजिए मैं अलग अलग स्थानों पे आपका प्रेम भैलाना चाहता हूँ गाडेकर चिंता मत करो तुम बहुत जल्दी ठीक हो जाओगे तुमने मेरे लिए अपनी पूरी जिंदगी को समर्पित कर दिया मैं तुमसे बहुत खुश हूँ जी बाबा भाव गाडेकर को जरा बाहर ले जाओ आओ गुणाताई मेरे पास बैठो जी बाबा गुणाताई गाडेकर मेरे पास बहुत जल्दी आने वाला है इसलिए उसकी सेवा अच्छी तरह करो जितना हो सके उसे खुश रखो जो भी होने वाला है होगा तुम्हें चिंता नहीं करनी चाहिए अपने आपको थंडा रखो और उसे जितना आराम दे सकती हो दो जी बाबा आप जैसा कहते हैं मैं वैसा ही करूँगी आओ गाडेकर आओ बैठो महरदास जी बाबा महरदास तुम गाडेकर के साथ पुना जाओ और उसकी देख भाल कर जी बाबा गाडेकर मेरा नाम लगातार लेते रहो और बिलकुल चिंता मत करना तुम सब लोग गाडेकर के पास जाकर खड़े रहो और कहो भक्त शिरोमनी रामचंद्र गाडेकर साहब की जय जन्व दिन प्रभु का मनाया फिर गया संसार में किन्तु महराजाद में कुछ भी मनाया नहीं गया उस साल में प्रभु गये फिर पूना गुरु प्रसाद में और गये गाडेकर के घर भी प्रेम में बस बस गुना था ही अब और नहीं मैं और नहीं का सकता बाबा मेर बाबा मेर बाबा बाबा ठीक है कोई बात नहीं है … बाबा बाबा मेरे आउं भग्य कि आप हमारे घर आए कहो गाडेकर तुम्हारा दर्द कैसा है तुम कैसा महसूस कर रहे हो बाबा क्योंकि आप मुझे देखने आये हैं मैं जरासा भी दर्द महसूस नहीं कर रहा हूँ गाडेकर आज महाशिवरात्री है और तुम्हारा शंकर खुद तुम्हें देखने तुम्हारे घर आया है मेरा नाम दिन रात लेना और लेते ही रहना ये गाडेकर की किस्मत का बाबा से आखरी मिलन था इसके बाद गाडेकर कभी भी बाबा से नहीं मिल पाए छोड़कर हमें प्रभु दूरे क्यों जा रहे देख लो हम किस तरह वेद नाहे पारे है वेद नाहे पारे है आसुओं को देखो प्रियतं छोड़ मात जाओ प्रभु जाते हो तो साथ अपने हम को ले जाओ प्रभु जाते हो तो साथ अपने ज्यादा गाड़कर की फिर दिया शरी छोड़ उन्होंने पूना में फिर बता दिया बाबा ने फिर मनली जन को गाड़कर आजाद हो गया वो लंबे समय तक फिर से जन्म नहीं लेगा अब वो तभी मेरे साथ वापिस आएगा जब मैं साथ सो साल बात फिर से अगले अवतार के रूप में आओ बंबई प्रभुवर गए फिर दरश देने के लिए बता दिया अनवास को ये है दौरा आखरी उनके लिए प्रभुवर गुरु प्रसाथ पुना में फिर आ गए छाया बस आलहाद सब प्रेमी जन में वहाँ एक अप्रिल को देशमुप के साथ एप्रिल फूल के अफसर पर बाबा ने किया एक अनोखा कारे फिर कहो तुम सब लोग कैसे हो? बाबा हम लोग बिलकुर ठीक है देखो जैसा कि तुम सब जानते हो आज एक अप्रेल है एप्रिल फूल दिवस जी बाबा आज देशमुप नापपुर से आने वाला है मैं उसके साथ एक मजाग करूँगा और तुम सब को भी मेरा साथ देना हो जी बाबा हम लोग आपका पूरा साथ देंगे तो ऐसा करेंगे जब देशमुप आएगा मैं उसको एक उपहार दूँगा ये उपहार मैंने खास तोर से एरच से तयार करवाया है बाबा इसमें क्या है? बिंडू मैंने इन खूपसूरत कागजों के अंदर एक पत्थर रखवाया है तो अच्छा एडिया है ना जी बाबा ये एक अच्छा मजाख होगा देशमुप मैं तुम से बहुत खुश हूँ उठो आज मैं तुम्हें एक उपहार देना चाहता हूँ देशमुप क्या तुम इसे खूलोगे नहीं? बाबा अभी बहुत समय है जब आप महिलाओं की तरब चले जाएंगे तभी खूल लोगा अब क्या करूँ? देशमुप के साथ ये मजाख कैसे किया जाए? ये तो मुझे देखने का एक सेकंड भी बरभाद नहीं करना चाहता डॉक्टर, क्या तुम बाबा के उपहार का सम्मान उसको पुरी तरह से नजर अंदास करके दे रहे हो? नहीं नहीं, मैं उसे नजर अंदास नहीं कर रहा हूँ मगर मैं उपहार के उपर इतना ध्यान क्यों दू? जबकि देने वाला स्वयम मेरे सामने है अरे देशमुक उपहार खोलो ना हाँ हाँ देशमुक, जर हम भी तो देखे कि बाबा ने तुम्हें उपहार में क्या दिया है? हाँ हाँ देश्मुक, हम भी इसे देखने के लिए काफी उत्सुक है, खोलो, अरे खोलो ना नहीं भावो, मैं उसे बाद में खोलूगा, अभी मैं बाबा के पास बैठा हूँ देश्मुक क्या तुम इसे देखना नहीं चाहते? पुकार, सच्चा यह है, कि मेरे प्रियतम का मुझे याद करना जादा मुल्यवान है, यह कुछ माइने नहीं रखता कि उसमें क्या है? तो तुम यह कहना चाहरे हो, कि तुम्हें इस बात की परवा नहीं है, कि बाबा ने तुम्हारे लिए कुछ खास चुनने के लिए इतनी तकलिफे उठाई है? यह किस तरह का अखडपना है? क्या है अपने प्रियतम को सम्मान दिखाने का सही तरीका है, कि उनके उपहारों को नजर अंदास किया जाए? ठीक है एरज, तुम कहते हो, तो मैं बाबा का दिया यह अपहार खोलता हूँ. बाबा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, यह मेरे लिए एक पुर्ण उपहार है. पेंडू यह देश में किस तरह का इंसान है? हाँ, इसे पत्थर मिला है और फिर भी यह इसे पुर्ण उपहार बता रहा है. दोक्तर, ऐसा लगता है, जैसे आपको केवल एक पत्थर मिला है. हाँ, बाबा, मगर जरा सुचो, अगर मुझे कुछ और दिया जाता, समय के साथ हुए काम में आ जाता, यह खराब हो जाता, यह फिर मिट्टी में गिड़ जाता, लेकिन यह यह एक अमर उपहार है. यह पत्थर, यह पत्थर मुझे हमें से याद दिलाएगा, कि मुझे बाबा के उपर एक चट्टान की तरह मजबूत विश्वास रखना चाहिए. बाबा, हम लोग तो देश्मुख का मजाग बनाने गए थे, पर यह तो उल्टा हमारे उपहर ही पड़ गया, हम ही असी के पात्रे बन गए. हाँ देखो, यह है देश्मुख का मेरे प्रती चट्टान के सम्मान प्रेम, देश्मुख का मेरे उपर विश्वास बहुत गहरा है, कोई भी चीज इसे डगमगा नहीं सकती, देश्मुख मैं तुमसे बहुत खुश हूँ. ठाम से भिन भिन गुरुप्रसाद में लोग दर्शन के लिए, रोज आते थे सुधा प्रभुवर से पाने के लिए, आई क्रिकेट टीम वहाँ पाने को आशिरवाद, जाती थी इंग्लैंड वे करके प्रभु की याद, प्रभु ने गले लगाए खिलाडियों को सब वहा प्रेम बीजवे पाए, महें प्रभु से मिल वहाँ, गुरुप्रसाद में बाबा ने एक दिन बुलाई मीटिंग सब प्रेमियों की, और कहीं उनसे एक बात प्रेम की बाबा, आपने हम लोगों को बुलाया? हाँ, हाँ, आओ भाई, सब लोग बैठो, देखो मैं बहुत ठक गया हूँ, पुरे भ्रमान का बोज मेरे कंधो पर बहुत भारी हो गया है, मैं अपने आपको ताजा महसूस करना चाहता हूँ, और कुछ आराम भी करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि यहां तुम जितन अपने भी लोग उपस्तित हो, एक छोटा हास्य से भरा नाटक करके मुझे हसाओ, और मेरा बोज हलका करो, जी बाबा, बाबा, हम लोग फौरण उसकी तहरी शुरू करते हैं, वाह वाह, ये थेम तो सबसे अच्छी रहेगी, हाँ राम प्रसत, बाबा को ये पसंद भी आएगी, चलो, ड्रामे की स्क्रिप्ट तो तयार हो गई, मुर्ती, तुम हीरो का रोल करोगे, अरे मैं तो इतने जल्दी इतने लंबे लंबे डैलोग याद नहीं कर सकता, भरु मुर्दा तो बोलता नहीं है, इसलिए डैलोग याद करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ही ठीक रहेगा ठीक है मुर्ती, तो ठीक है, मुर्ती मुर्दे का हुकार हीरो वा बाबु राम प्रसाद हीरोईन का रोल करेंगे हीरा, तुम नाचो गया, मैं गजवानी वर धाके, मुर्दे की अर्थी उठाने का कार्य करेंगे, चलो अब सब सेट हो गया बाकी सारे प्रेमियों को दूपर में नाटक देखने आने के लिए बोल दिया है न, हाँ, हाँ, वह सब तो हो गया है खर्दी शुरू करने ड्रामा की तयारी वहाँ, मुर्दे को कैसे ले जाना है, विचार चल रहा था वहाँ बांधिया मुर्थी को बना मुर्दा फिर, और हो गई खुश की ड्रामा बढ़िया हो गया है तयार पर नहीं जानते थे कि वे भी बाबा है आखिरकार, क्या होगा उनके साथ इस बड़िया स्क्रिप्ट के पार आप लोग ड्रामा शुरू करिए मे नाम सत्य है मे नाम सत्य है अरे पेचारा, बड़ा अच्छा द्वी था पश्रीम बंगाल से आया था इसने बाबा के इसकी जगाने के लिए बहुत निवेदन किया है पर बाबा नहीं गया है बिचारा इतना निराश हो गया कि आखिरकार मर गया अब इस बिचारे का क्या हो गया बाबा थोड़ी दया कीजिए इस मृत अभावे को अपना दिव्य स्पर्श प्रदान कीजिए बाबा इस दुखी आत्मा की आख्री इच्छा पुर्ती के लिए आप उन सभी जगों पर जाये जहां आप कभी नहीं गये है और सब को अपना दर्सन दीजिए बाबा चाते हैं कि अर्थी उनके और पास पेरों के करीब लाई जाये मुर्दे का रोल करके मैं तो बहुत ही भागयवा नुग कि मेरा शरीर भाबा के पास उनके पवित्र पेरों को चुएगा बाबा कॡिपया आप अपने पावन हातों से मुर्दे को चू दीजिए बाबा अगर आप अपने हातों का डीवियस पर्ष इस मुर्दे को दे देगे तो उसका जिवन सफल हो जाएगा बाबा इसे अपने हातों से हाथों से जल्दी से चू दिजे वरना अगर देर हुई तो यह मुर्दा जल्दी सटने लगेगा चलो हमारा ड्रामा करने का जो मुख्य उत्देश बाबा को हसाना था बहुत तो सफल हो गया मुर्ती इधर आओ मेरे पास मुर्ती तुमने किसलिये मुर्दे जैसा हास्यासपद रोल करने के लिए चुना बाबा मैंने सोचा कि यह सबसे आसान रोल है क्योंकि इसमें किसी भी तरह के डायलोग याद नहीं करने पड़ेंगे देखा किसी भी द्रामे में एक मुर्दे का रोल करना भी कितना मुश्किल होता है जबकि तुम्हें तो मेरे प्रेम में सत्य में ही मुर्तक होना है आज मैं तुमको एक नया नाम देता हूँ मुर्दाल मुर्ती इसका मतलब है मुर्त मुर्ती जो ठीक है ना? जी बाबा, जैसा आप चाहे भेजने लगे मुर्ती फिर अपने मुर्तक परिपत्र सब मुर्दाल मुर्ती के नाम से लोट पुना से प्रभुवर आये महराजाद में और रहे एकांत में बस रेमियों की याद में प्रभुवर के ही परमकाच की किडने थी जो फैल रही अंदकार को माया कावे लए करने को ठेल रही पीर साहे मस्त के साथ कार करके हुए खुश बाबा प्रेम में और फिर बता दी कुछ बातें अपने कारे की गहनता लाने में सब लोग रात को ठीक से सोए जी बाबा मेरे कारे का अनंतरूप से नाजुक पहलू मेरी पूरी संतुष्टता के साथ 28 अक्तूबर को समाप्त हो जाएगा मेरे कारे का शत्प्रतिशत परिणाम 24 दिसंबर तक हो जाएगा इस परिणाम का प्रकटि करण दो पहलूँ में आएगा एक मेरा हुमिलियेशन दो मेरे ग्लोरिफिकेशन का मेरे हुमिलियेशन वाले पहलू में तुम्हारे मेरे प्रती प्रेम की मात्रा और तुम्हारी मेरी आग्यापालन की तैयारी परखी जाएगी मेरे द्वारा नहीं बलकि खुद अपमान के पहलू द्वारा ही तुम्मे से वो लोग जो इस सब में मेरा दामन कसकर पकड़ेंगे आशिरवात पाएंगे और वे मेरे प्रेम की दिव्य महिमा में एक विजाई की तरह उभरेंगे दूसरा ग्लोरिफिकेशन वाला पहलू तब आएगा जब मैं अपना मौन दिव्य शब्द यानि दिवाइन वर्ट के द्वारा तोड़ूँगा वो शब्द जो मनुश्यों के दिमाग वर रदय में खुदा के अस्तित्व को बिना किसी विवाद के स्थापित करेगा शब्द जो संसार को ये बताएगा कि खुदा का न केवल अस्तित्व है बलकि केवल उसी का अस्तित्व है अनन्त और अनादी रूप से युमिलेशन का पहलू जो आने वाला है एक धुएं की तरह है जो पहले तुम्हारी आँखों में जाएगा तुम्हें अंधा करेगा ध्रम पैदा करेगा और तुम्हें ढखने की कोशिश करेगा इससे ना तो विचलित होना और ना ही आतंकित होना आग जो उसके बाद आएगी उस शक्व ब्रह्म के धुएं को साफ कर देगी उसकी रोश्नी एक ही सत्य को उजागर करेगी कि वो है और इस सत्य की खा जाने वाली लप्टों में वो सब नश्ट हो जाएगा ये मेरा गुरगान है चिंता मत करो खुदा उनको अबैंडन नहीं करता जो उस पर विश्वास रखते है वे लोग जिन्होंने आज इच्छा पूर्वक अपने को मेरा गुलाम बनने के लिए चुना है कल सच्चे घुरू बन जाएगे मेरा कभी न खत्म होने वाला प्रेम तुम सब के लिए है खत्म हुआ बाबा का ये गहन एकांत्वास 24 दिसंबर 1969 पर और उसी दिन मनाया गया मेरा का जनन दिन वार पर जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है बाबा की हाले तो खराब होती जा रही है उनका कार्य कितना कठिन है कहो भाई कैसे आना हो बाबा भावजी ने मुझे आपके 1969 के एकांत्वास के बारे में बताया बाबा उन दिन तो आपकी हालत काफी खराब हो गई थी मुझसे तो आपकी हालत देखी नहीं गई देखो भाई मेरा तो कार्य ही ऐसा है खुदा धर्ती पर अउतार लेकर मानव रूप में तभी आता है जब धर्ती पर बहुत ज़्यादा गड़बड़ी हो रही होती है चारों तरफ लोग अपने स्वार्थ में अंधे हो जाते हैं भाई भाई का नहीं रहता चारों तरफ माया रूपी अंधकार फैल जाता है इसी को दूर करने के लिए खुदा अउतरित होता है और जब वो इस माया रूपी अंधकार को दूर करने के लिए उससे लड़ता है तो उसमें उसके उपर बहुत ज़्यादा तकलिफे आती है माया हर इक शन अवतार के कार्य का विरोध करती मुझे माया को रखते हुए ही लोगों के मन से उसको पूर्ण रूप से हटा कर सत्य का ज्यान प्रवाहित करना है वो लोग जो माया के जाल में बुरी तरह जकड गए है उनको ग्यान रूपी प्रकाश में लाने के लिए ही मुझे इन सब तकलिफों का सामना करना पड़ता है जी वावा और आप लोग भी मेरी बात सुनिये आप लोग भी अपनी इस माया की जगडन से बाहर निकलिये मेरे बताय हुए रास्ते पर चलिये अब आप पूछेंगे कि मेरा बताया हुआ रास्ता क्या है रास्ता सिर्फ एक ही है वो है प्रेम सिर्फ प्रेम आपस में एक दूसरे से प्रेम करिए खुदा से प्रेम करिए जिस से प्रेम नहीं करना है वो है जल, कपट, स्वार्थ, अहंकार अपना अहम अपने अहम को छोड़कर खुले दिल से मेरे खुदा के पास आईए और मुझसे भरपूर प्रेम पाईए मैं सिर्फ प्रेम हूँ प्रेम का प्रतिरूप हूँ प्रेम का प्रतिबिम्ब हूँ प्रेम की अलावा कुछ नहीं हूँ आईए आईए फिर हम सब मिलकर प्रेम से प्रेम की भाषा में कुछ गाते हैं ऐसा गीत जो पुरे संसार में प्रेम की गंगा बाद है प्रेम करो तुम प्रेमियों मुझ से दिदय रगाई प्रेम बिना मुझ हो नहीं प्रेम बिना मुझ हो नहीं कोई भी जन पाई प्रेम करो तुम प्रेमियों प्रेम करो तुम प्रेमियों प्रेमियों करते जाओ सबसे ही तुम प्रेम करो बंधु प्राणियों से सेवा से जीवन में ये नेम करो जीवन में नेम करो तुम प्रेमियों प्रेम करो तुम प्रेमियों जीवन नेरस मुझ में हर दम आय रहो खुद में हर दम जाय रहो खुद में हर दम जाय रहो प्रेम करो तुम प्रेमियो मुझ से घ्रिदय लगा प्रेम करो तुम प्रेमियो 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 झाल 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 झाल